हरिद्वार में कांवड़ यात्रा को लेकर हो रही तैयारी अब अंतिम दौर में है। प्रशासन ने बताया कि शिव भक्त कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा से लेकर यातायात व्यवस्था और प्रसाद के लिए लगने वाले लंगर तक हर एक छोटी से छोटी जरूरत का इंतजाम प्रशासन ने किया है।
भगवान भोलेनाथ के भक्तों की फौज कांवड़ यात्रा के लिए इस बार 4 जुलाई से धर्मनगरी हरिद्वार में पहुंचना शुरू हो जाएगी। ऐसे में हरिद्वार जिला प्रशासन अपनी ओर से तैयारियों में किसी भी तरह की कसर नहीं छोड़ना चाहता। इस बार तीन करोड़ से अधिक कांवड़ियों के हरिद्वार आने की संभावना जिला प्रशासन द्वारा जताई गई है, जिसके लिए युद्ध स्तर पर तैयारियां अपने अंतिम दौर में हैं। तैयारियों की जानकारी देते हुए जिलाधिकारी धीराज सिंह गर्ब्याल ने बताया कि इस बार कांवड़ मेले को लेकर पहले की अपेक्षा और भी बेहतर इंतजाम किए जा रहे हैं। कांवड़ पटरी पर इस बार कांवड़ियों की सुविधा के लिए लाइट और पानी की व्यवस्था के साथ स्वास्थ्य सुविधा भी कांवड़ पटरी पर दी जाएगी। जिलाधिकारी ने कहा कि पहले की तरह इस बार भी शिव भक्त कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा होगी। इसी के साथ सामाजिक संस्थाओं से भी अनुरोध किया जाएगा कि वो कांवड़ पटरी पर शिव भक्त कांवड़ियों के लिए अपनी ओर से पुष्प वर्षा और उनके लिए लंगर लगाएं, ताकि शिव भक्त कांवड़ियों को किसी भी तरह की कोई समस्या न आए।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।